इसमें हम लोग एक बहुते प्यारा सा कमल का फूल बनाएं जाएं कुछ पीला और पिंक कलर का कागज से और कुछ गोंद से पहले एक पिंक या गुलाबी कागज लेके दू बार तिर्चा मोड लें एक बार तिर्चा एक हिसा में फिर दूसर का तिर्चा अब एगो त्रीकोंड बने लेके बाद उपर दूगो त्रीकोंड और बना लें पतला वाला बीच के रेखा से मिला के ये तीर का नोखिला हिसा के जैसन दिखेला अब दूनों मोडल भी हिस्सा के खोल लें खरगोस के कान के जैसान आप लोग देख सकें जाके कित्तर खोले के हवे यह अपने कमल का फूल का एक हिस्सा बन गई यह तरह पांच को हिस्सा बना लें अब एको गोल कार्डबोर्ड का हिस्सा लेके उपर गोंद लगा लें और यह पांचो हिस्सा कमल का फूल का पत्ता का उकरे उपर चिपका लें आप लोग देख सकें जा कई से यह भाईले के बाद अब पीला वाला कागज ले लें यह उमें दू बार त्रीकोंड मोड लें उकरे बाद एको त्रीकोंड बना के वापस से एको और त्रीकोंड बना लें बीच वाला रेखा से मैच करद भाईल यह हिस्सा भी एकदम ओई तर बनाते ही जा जित तरे गुलब की फूल बने ले रनी जा अलग की फूल का पत्ता बने ले रनी जा अईसन भहिले के बाद एके पूरा खोल के वापस एके बीच में से मोड ले ताकि एकर बीच का लाइन दिख सके अईसन भहिले के बाद उकर एको कोना मोड ले अंदर के तरफ अईसन भहिले के बाद वापस से खोल के दिख़त हुए आईशन पांच गो या छगो और हिस्सा बना ले पीला वाला यह अपन गुलावी फूल का उपर का और नीचे का हिस्सा हवे अब पांच को पीला वाला हिस्सा लेके ओके गोंद से साइड से चिपका ले आप लोग देख सेके निजा कहिसे पांच ओ इस चिप खड़ा हो जाई तनीसा सूखे दें यह अपने कमल कफूल का बीच का हिस्सा हवे यह बीच का हिस्सा तैयार भाई लेके बाद आपन गुलाबी हिस्सा जों कमल कफूल हवे वो करे बीच के हिस्सा में तनीसा गोंद लगा लें आप लोग देख सेके निजा हम लोग गोंद कह से कमल का फूल बने लें जा लगा थन अच्छा